शपथ ग्रहण पार्ट टू, जी हां, मोदी सरकार का विस्तार आप देख रहे हैं लगातार Aaj Tak पर। सबसे पहले आपको बता दें चार कैबिनेट मंत्री बनाए गए हैं और इसके साथ ही स्वतंत्र प्रभार मनोहर पर्रिकर, वो चेहरा जिसे आप कह सकते हैं बेहद करीबी नरेंद्र मोदी के, लेकिन इसके साथ ही कट्टर हिंदुत्व का भी एक चेहरा, क्योंकि याद कीजिए हिंदू राष्ट्र घोषित करने की आवाजें बार बार उसी गोवा से आती रही हैं, चाहे वो उप मुख्यमंत्री उस वक्त के डिसूजा साहब हों या खुद मनोहर पर्रिकर का इस पर बयान हो। चौधरी बीरेंद्र सिंह कांग्रेस पार्टी से आए हैं और पहली ही बार में सीधे कैबिनेट मंत्री का पद उन्हें दिया जा रहा है। कांग्रेसियों की हालत सोचिए, ये सब देखकर क्या हो रही होगी इस वक्त। बंडारू दत्तात्रेय स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री, राजीव प्रताप रूडी, हालांकि इससे पहले वो नागरिक उड्डयन मंत्री भी रह चुके हैं। डॉक्टर महेश शर्मा पहली बार में ही स्वतंत्र प्रभार, नोएडा से सांसद हैं, ब्राह्मण। इधर मुख्तार अब्बास नकवी भी उत्तर प्रदेश से, इन्हें संसद लाने का भी इंतजाम करना होगा। रामकृपाल यादव आर जे डी छोड़कर निकले, लालू की बेटी को हराया, बन गए राज्य मंत्री। हरिभाई चौधरी, सांवरलाल जाट, जाट वोट बैंक पर काफी नजर सरकार की इस वक्त दिखती है। मोहन भाई कुंडारिया गुजरात से, गिरिराज सिंह, और ये मोदी जी के पक्ष में पाकिस्तान के खिलाफ कट्टर हिंदुत्व में के लिए दहाड़ने वाले व्यक्ति बिहार से जिन्हें पुरस्कार मिला है। रामशंकर कठेरिया, वाइस चौधरी टी डी पी की तरफ से, टी डी पी कोटे में जयंत सिन्हा यशवंत सिन्हा के बेटे, वंशवाद की राजनीति आगे बढ़ती हुई, सवालिया निशान। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ राजस्थान की तरफ से, बाबुल सुप्रियो दूसरे व्यक्ति जिन्होंने अंग्रेजी में शपथ ली। साध्वी निरंजन ज्योति जो कि फतेहपुर से हैं, विजय सांपला होशियारपुर पंजाब। तो ये वो चेहरे हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन इस मंत्रिमंडल विस्तार के साथ एक बात बिल्कुल साफ है कि बिहार और उत्तर प्रदेश के आने वाले लिटमस टेस्ट के लिए नरेंद्र मोदी पूरी तरह से कमर कसते हुए दिखाई दे रहे हैं। अरुण रंजन जी, मैं सही बोल रही हूं?
ये देखिए, असली कुरुक्षेत्र जो है ना, इन छोटे राज्यों का अपना महत्व है चुनाव का, झारखंड का महत्व है और आगे आसाम भी है, उसका भी महत्व है। लेकिन जो असली कुरुक्षेत्र है, जब कांग्रेस के लिए ये कहा जा रहा है कि बिहार यू पी हाथ से निकल गया तो कांग्रेस कांग्रेस जो है दिल्ली की सत्ता में गड़बड़ा गई, तो दिल्ली की सत्ता के अंदर एक मानक है, एक एक तयशुदा जैसा बात है कि बिहार यू पी जीतना है। तो उस उसमें उसके लिए इन लोगों की बहुत बड़ी अंदरूनी तैयारी हो रही है। उसी एक्सरसाइज में इन्होंने अपने टैलेंट्स में से छांट के चुनाव के दृष्टिकोण से, हिंदू कार्ड के दृष्टिकोण से, जात के दृष्टिकोण से, हम
यहां पर साध्वी को चुना तो वहां पर गिरिराज को चुना, हिंदू कार्ड के लिए, हिंदुत्व कार्ड के लिए।
हाँ सब हिंदू कार्ड है, कास्ट भी है इसमें, हिंदू कार्ड भी है, सारे तरह की चीज़ों को मिला के अपना तैयारी
नहीं मुझे
वेंकटेश,
कर रहे हैं।
नहीं मुझे लगता है ये कांग्रेस का तो यूपी बिहार में कुछ रहा नहीं है, लेकिन जनता परिवार, जनता पार्टी, जनता दल परिवार जब एक हुआ है उनका, हाँ तीसरा मोर्चा, तो उन्हीं का संघर्ष उनके साथ में रहेगा।
हाँ, तीसरा मोर्चा बनाने लगे डर के।
तो ये मैसेज कहीं ना कहीं उनकी जो फाइट रहेगी बीजेपी की, वो लालू, मुलायम, नीतीश कुमार इनकी पार्टियों के साथ में होगी, वो सब एक एक हुए है। तो कांग्रेस का तो जो भी होगा होगा, लेकिन अब पता कुरुक्षेत्र
एक पार्टी बनने के संकेत दिए हैं, लेकिन वो पिछली बार इमरजेंसी के वक्त हुआ था, लेकिन कांग्रेस नहीं होगी तो कांग्रेस के भी तो वोट काटेंगे ना वो आपस में।
नहीं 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 बेसिकली माइनॉरिटी वोट की वहाँ प्रॉब्लम रहेगी।
हाँ,
माइनॉरिटीज वोट वहाँ भी कांग्रेस के पास जाएगा, जनता जनता परिवार के पास में जाएगा, ये बात है। और दूसरा सोशल जस्टिस या बैकवर्ड कास्ट की पॉलिटिक्स है, तो वो किसके पास में जाएगा। ये सब लड़ाई बीजेपी वर्सेस ये थर्ड फ्रंट वाली है।
लेकिन उसका ख्याल तो रखा है ना उन्होंने, मुख्तार अब्बास नकवी को यहाँ लाया है, और जो बिहार में वो सत्रह परसेंट मुसलमान के की वजह से नीतीश कुमार इतने चौड़े हो रहे थे, वो भी बहुत काम तो आया नहीं।
हाँ, उत्तर प्रदेश से आप देखिए, उत्तर प्रदेश से चार लोग हैं इस नए विस्तार में, एक अल्पसंख्यक हैं, एक ब्राह्मण है और दो पिछड़े हैं।
हाँ ठीक है। हम्म
उत्तर प्रदेश की राजनीति का की बिसात यहाँ से साफ हो जाती है। और उत्तर प्रदेश का चुनाव भी आगे है तो हो सकता है आगे मंत्रिमंडल विस्तार में बाकी लोगों को भी जगह देने की कोशिश की जाएगी। जो इतनी इतनी बड़ी संख्या में, में जीत कर आए सांसदों के बीच में जो चुनाव किया गया है उसका जो क्षेत्रीय संतुलन है वो देखने लायक है। और लगभग इसी तरीके का मॉडल आपको बिहार में भी दिखाई देता है, है कि बिहार में अपनी जो कोर हार्डलाइन पॉलिसी है और जो फेस है उसमें साध्वी निरंजन ज्योति और गिरिराज सिंह देखते हैं।
नहीं, रामकृपाल यादव से क्या फायदा मिलेगा?
रामकृपाल यादव के आने से दो चीजें, एक तो ये कि यादव वोट बैंक में बड़े पैमाने पर ये मैसेज देने की कोशिश की जाएगी और और जिस व्यक्ति ने चुनाव से पहले एक बड़ी पार्टी को छोड़ा था और वापस पार्टी में आया था उसको कोई सम्मान दिया गया है।
ये जो परिवारवाद की पार्टी है, परिवारवाद जो फैला रहे मुलायम सिंह हो या लालू प्रसाद हो, कहीं ना कहीं उनको वो छेद देने की भी कोशिश है।
ठीक है, अब आपसे चर्चा जारी रखेंगे, लेकिन बड़ी खबर इस वक्त आ रही है जो अपने दर्शकों को बता दें, भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना का जो गठबंधन पच्चीस वर्षों की दोस्ती के बाद महाराष्ट्र में टूटा था, अब वो केंद्र में भी टूटने के कगार पर पहुंच गया है। इक्कीस नए मंत्री बने हैं, लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि अनंत गीते इस्तीफा देंगे क्या? अनंत गीते के इस्तीफे का मतलब होगा कि केंद्र सरकार में जो अभी तक साथ चल रहे थे उद्धव ठाकरे, वो भी अब आखिरी एक तरह से आप कह सकते हैं जो डोर है उसे भी वो तोड़कर निकल जाएंगे इस गठबंधन से। विकल्प बहुत ज्यादा थे नहीं उनके पास, क्योंकि जिस तरह से आप कह सकते हैं नंबर दो की पार्टी बनकर वो महाराष्ट्र में रह गए थे, बहुत ज्यादा अकड़ने के लिए स्पेस उनके पास बचा नहीं था। लेकिन वेंकटेश जी, इस इस फैसले के साथ, हाँ
इसका सी, इसका सीधा मतलब है कि जो शिवसेना के अठारह सांसद है लोकसभा में, वो माइनस हो जाएगी।
हाँ
स्टेबिलिटी पे परिणाम नहीं होगा, लेकिन राज्यसभा में शिवसेना के कम है, लेकिन कहीं ना कहीं पोलराइजेशन, नई पोलराइजेशन शुरू हो जाएगी। जैसा महाराष्ट्र में है, आप उसको एकदम आइसोलेट नहीं कर सकते कि कांग्रेस, एन सी पी, शिवसेना नहीं, स्ट्रेटेजिकली एक हो सकते हैं।
और महाराष्ट्र में क्या होगा?
जैसा स्पीकर का इलेक्शन है, अब स्पीकर का इलेक्शन रहेगा, शरद पवार को उनको समर्थन कर, करना पड़ेगा।
हाँ हाँ जी।
शरद पवार की पार्टी क्या मुफ्त में समर्थन करेगी? जैसा बीजेपी को अपना बेस बढ़ाना है वैसा एन सी पी को भी बढ़ाना है, तो वहाँ डील होगा, बार्गेन होगी, पुल्स एंड प्रेशर होगी। अब जो उनको लग रहा था फडणवीस को एकदम फ्री हैंड मिलेगा, वो नहीं मिलेगा, वो नहीं मिलेगा, वो नहीं
फडणवीस साहब तो कुर्सी में इधर उधर हो रहे होंगे, कसमकस कर रहे होंगे, उनको
महाराष्ट्र
मिलेगा।
बहुत दिक्कत होगी अब।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र में फ्लोर मैनेजमेंट बड़ी चुनौती है और महाराष्ट्र जैसे बड़े राज्य में लगातार अल्पमत की सरकार को अलग अलग मुद्दों पर समर्थन लेना और समर्थन देना ये एक बड़ा बड़ी चुनौती है।
हाँ
और फडणवीस जैसे युवा मुख्यमंत्री के लिए के लिए राज्य में वो गवर्नेंस दे पाना, उस तरीके का परफॉर्मेंस कर पाना मुश्किल होगा, क्योंकि बाहर बैठे हुए दल काफ़ी ता, ताकतवर है। एक महत्वपूर्ण बात बिहार से की बात जो हम पहले कह रहे थे, रामगोपाल यादव को मंत्री बनाकर बिहार में यह संकेत देने की कोशिश की गई कि अच्छे नेताओं के लिए पार्टी के दरवाजे आगे भी खुले हैं।
हम्म हम्म ये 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 दोनों जगह, हरियाणा भी और सीधे कैबिनेट देखे।
बिहार बिहार में बिहार में हरियाणा बिहार में बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाला है।
लेकिन वापस महाराष्ट्र पे, महाराष्ट्र बहुत महत्वपूर्ण है इस वक्त पर। अनिल देसाई, पूरा ड्रामा देखिए आप, अनिल देसाई एयरपोर्ट तक पहुंचते हैं और उसके बाद वो वापस जाते हैं, यानी ये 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 साफ है कि दो मन में तो थे उद्धव ठाकरे।
ऐसा है ऐसा है कि कल जो रिपोर्ट था कि आनंद गीते प्रधानमंत्री को मिलने गए, लेकिन उनको मुलाकात नहीं हुई।
हाँ हाँ,
मिले नहीं ना।
नंबर वन, वो वैसे गए, बॉम्बे में गए, वो पहला स्लैब था। आपको याद होगा जो टी डी पी का पैदा हुआ है, टी डी पी पैदा हुआ है, टी अंजय का ह्यूमिलिएशन किया राहुल राजीव गांधी ने, उसके बाद में टी डी पी की पैदा हो, टी डी पी, हाँ, आप
मतलब आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी ने ऐसी परिस्थितियां बनाई, ऐसी परिस्थिति बनाई कि अब शिवसेना ये समझ जाए कि भैया दरवाजा बंद हो रहा है।
ऐसा जो भी है मैसेज नहीं नहीं कहीं नहीं नहीं कहीं ना कहीं सिंपैथी फैक्टर महाराष्ट्र में वर्क करेगा कहीं ना कहीं।
हम्म, किसके लिए?
ये नहीं नहीं ये पार्टी है, ये पॉलिटिक्स अलग है, सीट शेयरिंग अलग है, पावर शेयरिंग अलग है, लेकिन कहीं ना कहीं आप,
नहीं नहीं, ये अब काम करेगा तो पांच साल बाद करेगा ना, अभी तो अभी
अभी तो देखिए,
अरे अब उनको मेजोरिटी नहीं, उनको मेजोरिटी है नहीं, सरकार कैसे चलाएंगे
तो गंवा दिया ना उन्होंने।
अभी
वो?
हाँ जी,
विधानसभा से लेकर अभी तक अगर आप शिवसेना और भाजपा के रिश्तों को देखें तो भाजपा ने लगातार शिवसेना को कट टू साइज करने की कोशिश की और संकेत देने की कोशिश की कि हम आपकी शर्तों पर नहीं झुकेंगे। देखिए, दूसरा मौका था, इससे पहले जब
लेकिन महाराष्ट्र में तो वो दिक्कत में डाल सकते हैं ना,
वो
महाराष्ट्र में दिक्कत, वही मैंने
फिर
तो वही तो
पहले कहा
तो
बता रहे कि वो
वही वही मैंने पहले कहा कि वहां वहां
फिर अब क्या होगा वहां, वहां पे क्या होगा?
वहाँ इंस्टेबिलिटी शुरू हो जाएगी।
अब वहां पर वहां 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 पर अब भाजपा वहां पर अब भाजपा को भाजपा को एन सी पी, कांग्रेस और शिवसेना को अलग अलग स्तर पर सब पर साधना पड़ेगा, क्योंकि वो जो फ्लोर मैनेजमेंट की चुनौती है वो एक
पहला तो रहेगा स्पीकर कौन बनेगा,
नहीं नहीं
नई सरकार के सामने बड़ी होगी।
थोड़ी बहुत डोर तो आई है उद्धव ठाकरे के हाथ में महाराष्ट्र के मद्देनजर, थो, थोड़ी
नहीं, देखिए मूल बात क्या है, नहीं मूल बात क्या है, ये तो मूल बात यह है कि हिंदुत्व की दो ताकतों में हिंदुत्व के प्रसार और कब्जा करने के माहौल में बहुत ज़बरदस्त भिड़ंत होने वाली है।
आ गई है, हाँ बिल्कुल आ गई है।
नहीं, लेकिन अरुण जी वो उसके लिए तो अगले चुनाव का इंतजार करना होगा।
और आज नहीं
नहीं अभी अभी
अभी तो उद्धव ठाकरे ने
नहीं चुनाव शुरू
इमीडिएटली आपने जो अभी इमीडिएटली अभी इमीडिएटली उनके पास में प्रॉब्लम रहेगा दो दिन में, कल परसों स्पीकर कौन बनेगा।
डोर हाथ में ले लिया महाराष्ट्र के मद्देनजर। ये ये कुछ तस्वीरें जरा दर्शकों को दिखा रहे हैं अपने, आपको दिखा दें, फडणवीस साहब यहाँ दिख भी रहे हैं तस्वीरों में, राजीव प्रताप रूडी से गले मिलते हुए और राम माधव भी दिखते हुए, चुनाव में प्रभारी थे वहां पर और इसी कामयाबी का सिला भी उन्हें मिला है। लेकिन महाराष्ट्र के मद्देनजर कम से कम परिस्थितियों को अनकंफर्टेबल जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, थोड़ी परेशानी वाली स्थिति बन गई है महाराष्ट्र के मद्देनजर और इसके बाद से फडणवीस की परेशानियों की शुरुआत हो सकती है। कमलेश सुतार हमारे साथ, हमारे सहयोगी इसी खबर पर जुड़ रहे हैं सीधे। अनंत गीते का इस्तीफा हो सकता है, कैसे ये खबर आ रही है कमलेश? और इसी के साथ क्योंकि यहां से महाराष्ट्र सरकार की मुश्किलें, फडणवीस साहब यहां मुस्कुरा रहे हैं लेकिन अंदर ही अंदर बहुत धड़कनें बढ़ी हुई होंगी।
जी बिल्कुल, जिस तरह से आज सुबह से गतिविधियां होती रही है, अनिल देसाई मुंबई से निकलते हैं दिल्ली के लिए शपथ ग्रहण के लिए निकलते हैं। खबरें ये भी आती है कि अनिल देसाई बतौर मंत्री शपथ लेंगे, लेकिन जैसे ही दिल्ली पहुंचते हैं दिल्ली से उन्हें वापस बुलाया जाता है और अनंत गीते तुरंत मातोश्री पर पहुंचते हैं, अपने पार्टी आलाकमान से मिलने, उद्धव ठाकरे से बातचीत करते हैं और उसी के बीच एक खबर भी आती है कि शायद उनको भी इस्तीफा देने को कहा जा सकता है। तो शिवसेना कहीं ना कहीं दबाव की राजनीति कर रही, दबाव बढ़ाना चाहती है। केंद्र से उनको, शिवसेना को इस वक्त कोई भी लेन देन नहीं थी, शिवसेना का यह कहना है, लेकिन केंद्र को इस्तेमाल करके वो राज्य में दबाव बनाना चाहती थी भाजपा पर, ताकि उनको यहाँ एक सम्मानजनक मंत्रिमंडल मंत्री मंत्री पद मिले, ज्यादा मंत्री पद उनके उनके हिस्से में आए, इसके लिए शिवसेना दबाव बना रही है। दूसरी बात यह भी है कि दिल्ली में जो शिवसेना चाहती थी, बातें यह भी उभर कर आ रही है कि कल रात अमित शाह ने फोन किया था उद्धव ठाकरे को, बातचीत हुई थी और इसमें दो मंत्री पद शिवसेना के खेमे रहे, खेमे में रहेंगे, ऐसी बात हुई थी। एक अनंत गीते पहले से ही और अनिल देसाई को बतौर कैबिनेट मंत्री ही शपथ दिलाई जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ होते हुए नजर नहीं आ रहा था। सुरेश प्रभु को मंत्री बनाया गया, ये बात भी शिवसेना को राज नहीं आई है। सुरेश प्रभु के मातोश्री के साथ जो संबंध है पिछले कुछ सालों से बिल्कुल भी अच्छे नहीं रहे हैं, पार्टी में भी काफी इनएक्टिव रहे, पार्टी से उनका कोई भी लगाव नहीं रहा है पिछले कुछ सालों से। ऐसे ऐसे पार्टी कार्यकर्ताओं को मंत्री बनाया जाता है शिवसेना को बिना पूछे, शिवसेना ने बिना नाम दिए हुए उनका, तो ये बात भी कहीं ना कहीं खल रही थी।
जी
और इसी के चलते दो दिन कल से महाराष्ट्र विधान सभा का विशेष सत्र शुरू होना है, जिसमें बहुमत सिद्ध करना होगा देवेंद्र फडणवीस सरकार को। तो ये अपॉर्चुनिटी को देखकर शिवसेना अभी ये दबाव बना रही है। आज चार बजे उद्धव ठाकरे अपने सभी विधायकों को मिलेंगे और ये निर्णय लेंगे कि क्या आगे की रणनीति रहेगी। लेकिन जिस तरह से शिवसेना दबाव बनाती नजर आ रही है, जो चीजें सुलझी हुई नजर आ रही थी वो और उलझती हुई ही नजर आ रही है।
जी कमलेश, रिश्ता उलझ गया है और उलझ गई है सरकार भी महाराष्ट्र में। एक ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं क्योंकि यहां से परेशानियों की शुरुआत हो सकती है। अगर ऐसी परिस्थितियां वाकई भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बनाई गई कि शिवसेना को अगर नहीं आना है तो साहब मत आइए, तो, तो नरेंद्र मोदी की टीम में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की टीम में इक्कीस नए मंत्री अब शामिल हो गए हैं। कुछ ही देर पहले की तस्वीरें जरा राष्ट्रपति भवन की आपको दिखाते हैं। रक्षा मंत्रालय अगर अब चला जाता है मनोहर पर्रिकर के पास, तो ये देखिए गृह मंत्री राजनाथ सिंह। ये तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं राष्ट्रपति भवन की, जहां पर कुछ ही देर पहले इक्कीस नए मंत्रियों ने शपथ ली है। और ये अब देखिए अरुण जेटली, अतिरिक्त कार्यभार इनके पास रक्षा मंत्रालय का, और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह, राजीव प्रताप रूडी के लिए बड़ा दिन। धर्मेंद्र प्रधान खड़े हैं, तीनों बात कर रहे हैं। रक्षा मंत्रालय माना जा रहा है कि मनोहर पर्रिकर को मिल जाएगा, तो इसी के साथ एक कार्यभार जो अतिरिक्त कार्यभार था राजीव प्रताप रूडी के पास वो निकलता हुआ। लालकृष्ण आडवाणी, हालांकि इस पर बहुत चर्चा हो चुकी है, लेकिन इनके मन में क्या अभी चल रहा होगा?
थे चुनाव से पहले और सरकार बनने के बाद भी कि पार्टी अपनी पिछली पीढ़ी के नेताओं को अब आगे रखना नहीं चाहती, तो स्वाभाविक रूप से आपको कोई दिखता भी नहीं है, है।
बिल्कुल, और इन्हीं तस्वीरों के साथ मोदी सरकार का विस्तार विस्तार जिसमें इक्कीस नए मंत्री शामिल किए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार के लिए एक और बड़ा दिन, जब इस पहले मंत्रिमंडल विस्तार के साथ ही अब नई सरकार में नई टीम के साथ इक्कीस नए मंत्री, जिसमें चार कैबिनेट मंत्री शामिल किए गए हैं।